प्रिंटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम व्यापम और पी एस सी में कई बार एग्जाम में दो से तीन बार प्रश्न पूछा जा रहा है। ठीक है, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करते हुए चलेगा। टोटल आज हम प्रिंटर से संबंधित प्रश्न देखेंगे, एग्जाम में कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए खास तौर पर वीडियो लेकर आए हैं। देखिए यहाँ पर जो छात्रावास अधीक्षक है, कभी भी एग्जाम आ सकता है, तो उसकी तैयारी के लिए आप बिल्कुल परफेक्ट बने रहिएगा। ठीक है, देखिए ये जितने भी अभी मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ, टोटल दस प्रश्न कराऊंगा, जिसमें प्रिंटर से बार बार एग्जाम में वही क्वेश्चन आ रहा है, रिपीट हो रहा है, है ना। तो सबसे पहले प्रिंटर से क्वेश्चन पढ़ने से पहले, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने से पहले आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ जो एग्जाम में वही प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रिंटर को पढ़ने से पहले ये टॉपिक आप लोग पढ़ लीजिएगा, आपका कोई भी कॉन्सेप्ट रहेगा बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं प्रिंटर का वर्गीकरण, जिसमें इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर से एक न एक एग्जाम में यह प्रश्न देखने को मिलेगा। ठीक है, तो देखिए होता क्या है इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। ठीक है, तो देखिए जो इम्पैक्ट प्रिंटर है उसको कैरेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर में डिवाइड किया गया है। उसी प्रकार कैरेक्टर प्रिंटर को dot matrix printer, daisy wheel printer, तो ये सभी सभी क्या है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं है, तो आप बताएंगे। अगर ये चारों ऑप्शन अगर पढ़ लेते हैं ना तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में लेजर प्रिंटर, थर्मल प्रिंटर और इंकजेट प्रिंटर होता है। तो एग्जाम में पूछता है लेजर प्रिंटर से किससे संबंधित है, तो लेजर प्रिंटर को पेज प्रिंटर भी कहा जाता है। ठीक है, लेजर प्रिंटर को पेज प्रिंटर भी कहा जाता है। उसी प्रकार thermal printer, inkjet printer जो होता है ना, कैरेक्टर प्रिंटर के अंतर्गत आता है। याद रखना, एक बार फिर से आपको दोहराता हूँ, जो लाइन प्रिंटर है, ड्रम प्रिंटर और चैन प्रिंटर। लाइन प्रिंटर किस में आएगा? ड्रम प्रिंटर और चैन प्रिंटर में, है ना। उसी प्रकार नॉन इम्पैक्ट जो प्रिंटर है आपका लेजर प्रिंटर, वो आपका पेज प्रिंटर से संबंधित रहता है। तो चलिए अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करते हैं। तो चलिए आप लोग प्रैक्टिस सेट करना स्टार्ट कर दीजिएगा। यहाँ से स्टार्ट होता है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में पूछता है कि साधारण फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है। ये एग्जाम में कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो जो साधारण फुटर होता है पन्ने के हर पृष्ठ पर होता है, सभी पृष्ठ पर होता है। एग्जाम में ये भी पूछा गया था कि जो प्रिंटर होता है कहाँ होता है, तो हर प्रिंट में होता है। यहाँ सभी पृष्ठ में दिया गया है, तो इसका आंसर भी होगा सी। ठीक है, तो कई एग्जाम में यह भी लिया गया है कि साधारण फुटर कहाँ पर होता है, तो हर प्रिंटर पर होता है। एग्जाम में कई बार कम से कम यह सात से आठ बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है।
सभी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने से पहले आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं, क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। तो सबसे पहले डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के गुण देखते हैं, क्या क्या इसका गुण है, क्या हो सकता है। तो एग्जाम में पूछा गया डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है ना, तो डॉट मैट्रिक्स जो प्रिंटर होता है तेज होता है और सबसे सस्ता होता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर उच्च गुणवत्ता वाली होती है। Dot matrix printer chart graphic print को प्रिंट कर सकता है, ठीक है। उसी प्रकार डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के जो दोष हैं है ना, तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर शोर करते हैं, आवाज़ आता है, क्या होता है, आवाज़ आता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इसकी आवाज़ आती है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की। और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर उच्च गुणवत्ता का उत्पादन नहीं कर सकता। एग्जाम में कई बार पूछता है लाइन प्रिंटर होता क्या है, तो याद रखिए यहाँ पर जो लाइन प्रिंटर होता है ना, तो देखिए ध्यान से समझिएगा, ये जो टॉपिक है लाइन प्रिंटर, लाइन प्रिंटर एक इम्पैक्ट प्रिंटर है, आपको मैं अभी कराया हूँ impact printer, non impact printer, ठीक है, जिनका उपयोग मिनी और मेन फ्रेम कंप्यूटर के साथ सबसे बड़ी मात्रा में आउटपुट के उत्पादन के लिए जुड़ा रहता है, ठीक है। ये जो प्रिंटर है ना, एक बार में एक टेक्स्ट की लाइन को पूरा करता है, यानी कि लाइन प्रिंटर का मतलब होता है लाइन प्रिंटर एक बार में एक पूरी लाइन को प्रिंट करता है, एक पूरी लाइन को क्या करेगा, प्रिंट करता है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है ऐसा कौन सा प्रिंटर है जो एक बार में एक पूरी लाइन को प्रिंट करता है, वो होगा आपका लाइन प्रिंटर, ठीक है। ये जो प्रिंटर है एक बार में एक टेक्स्ट की एक लाइन पूरी कंप्लीट कर लेता है, उसको लाइन प्रिंटर कहा जाता है। इसकी जो छपाई की गति होती है ना, तीन सौ से लेकर तीन हज़ार लाइन प्रति मिनट होता है। उसको किससे नापते हैं, एल पी एम से, ठीक है, किससे नापते हैं, एल पी एम से। वास्तव में लाइन प्रिंटर एक समय में केवल एक ही अक्षर प्रिंट कर सकता है, लेकिन इसकी छपाई की जो गति के कारण होता है ना, पर्यवेक्षक देखता है यह लाइन पूरी लाइन को प्रिंट करता है। एग्जाम में पूछ लिया जाए कि एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है, ऐसा कौन सा प्रिंटर है, तो आप बताएंगे लाइन प्रिंटर। और इसे दो भागों में बांटा गया, ड्रम प्रिंटर और चैन प्रिंटर, ठीक है। देखते हैं फिर ये जो ड्रम प्रिंटर होता क्या है, तो ड्रम प्रिंटर एक बेलनाकार का ड्रम होता है। इस प्रकार जो आपका होगा, ये आपका बेलनाकार का ड्रम होगा, एक मिनट ना, ये इस प्रकार रहेगा, ये आपका बेलनाकार का ड्रम प्रिंटर रहेगा, ठीक है, इस प्रकार का रहेगा, ठीक। यहाँ से जो ड्रम प्रिंटर एक बेलनाकार का रहेगा, पात्रों की जो प्रॉपर्टीज है ना, इसकी सतह का प्रिंट उभरी हुई होती है, उभरी हुई होती है, ठीक है। ये जो पार्ट है ना आपका उभरी हुई होती है। जैसे ही ड्रम घूमता है हथौड़ा वंचित तरीकों की प्रतीक्षा करता है, ठीक है। और ये जो इम्पोर्टेंट उतना नहीं है, यहाँ पर देखिए जैसे कि लाइन प्रिंट होती है, पेपर अगली लाइन प्रिंट करने के लिए ऊपर की ओर बढ़ता है, ये आपका ड्रम प्रिंटर के लिए। जबकि चैन प्रिंटर के लिए याद रखना ना, चैन प्रिंटर के मुद्रण के लिए जो वर्णों की वाली जो संख्या होती है श्रृंखला, उसका उपयोग किया जाता है। उसी प्रकार चैन प्रिंटर जानता है कि चेन बहुत तेजी से घूमती है, ठीक है। जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछता है वही लेकर आया हूँ। अब यहाँ पर पूछ लिया जाता है कि जो इम्पैक्ट प्रिंटर है यह शोरगुल वाला है और इसकी गति चार सौ लेकर चौबीस हजार लाइन प्रति मिनट एल पी एम के बीच में होती है।
अब देखिए थर्मल प्रिंटर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं ना, तो जो थर्मल प्रिंटर होता है आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, ठीक है। इसकी प्रिंट की गुणवत्ता बहुत ही अच्छी होती है और खर्च अधिक होता है, ठीक है। उसी प्रकार लेजर प्रिंटर की बात करें तो हर एक एग्जाम में यह देखने को मिलेगा क्वेश्चन। लेजर प्रिंटर एक पेज प्रिंटर होता है। लेजर प्रिंटर क्या होता है? पेज प्रिंटर होता है। हर एक एग्जाम में पूछता है, याद रखना। लेजर प्रिंटर क्या होता है? एक पेज प्रिंटर होता है। ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। बस आपको क्या करना है, इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर को अच्छे तरीका से याद कर लेना ताकि आपको कोई आगे एग्जाम में दिक्कत ना हो, ठीक है। जो सेमीकंडक्टर लेजर बीम प्रकाशीय ड्रम, ये भी किस में आता है? लेजर प्रिंटर में, ठीक है। अब देखिए जो लेजर बीम में प्रकाशीय ड्रम पर आवश्यक विद्युत की आकृति बनाई जाती है। और सबसे महत्वपूर्ण क्या है पता है इसका, याद रखना, जो लेजर प्रिंटर होता है ना वो अपने प्रिंट के लिए तैयार रहता है और लेजर प्रिंटर की गुणवत्ता सबसे अच्छी होती है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ऐसे कौन से प्रिंटर है जिसकी गुणवत्ता बहुत ही अच्छी है, आप बताएंगे लेजर प्रिंटर, ठीक है। अब यह एक खर्चीला उपकरण, इसके कॉपी खर्च कम पड़ना पड़ता है, लेकिन जो लेजर प्रिंटर है ना उसको कौन से तरीकों से नापा जाता है, डी टी पी डॉट यानी कि डेस्कटॉप पब्लिशिंग, इसका उपयोग आमतौर पर किया जाता है। अब प्लॉटर होता क्या है, तो देखिए जो प्लॉटर है आपका, प्लॉटर एक हार्ड कॉपी देने वाला एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। तो इसका निर्माण जैसे कि इंजीनियर, वास्तुविद, भवन निर्माण, सिटी प्लानिंग, ये इसके लिए किया जाता है। तो ड्रम प्रिंटर ये आप सभी को बताया है। चलिए अब आंसर क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए जैसे कि हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे जो आपके व्यापम में दस वर्षों से बार बार रिपीट हो रहा है। प्रिंटर का एम सी क्यू देखेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, मात्र दस से बारह क्वेश्चन होगा, उसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। एग्जाम में कम से कम तीन से चार नंबर ऐसे ही क्वेश्चन रिपीट होगा, तो एक बार पढ़ के जाइएगा, है ना, रिवाइज करके जाइएगा। अगर एक बार में आपको क्लियर नहीं होता तो वीडियो को दोबारा देखिएगा, या कभी भी एग्जाम दिलाने जाओगे तो वीडियो को डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। एक बार फिर से मैं कह रहा हूँ, अगर यह हमारा परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगता है तो डेली क्लास करते रहिएगा। हम कंप्यूटर के हॉस्टल वार्डन के डेली पचास पचास एम सी क्यू करा रहे हैं, लेकिन यह वीडियो जो है आपका खास वीडियो है, ठीक है। खास तौर पर एक वीडियो लेकर आया हूँ प्रिंटर से, है ना। तो प्रिंटर से हर एक एग्जाम में प्रश्न पूछा जा रहा है, इसलिए यह वीडियो लेकर आया हूं। तो इस वीडियो पर लाइक तो बनता है, तो जितने भी हमारे चैनल पर जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से। चलिए तो प्रिंटर के एम सी क्यू देखें, इनमें से कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर है। ये आपका छत्तीसगढ़ पटवारी एग्जाम दो हज़ार बाईस में पूछा गया है ना। तो ऐसा कौन सा प्रिंटर है, तो आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होगा। उसी प्रकार डॉक्यूमेंट का हार्ड कॉपी ये भी आपका व्यापम दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया, प्रिंटर द्वारा पेपर पर छपा हुआ होता है, इसका आंसर ए होगा। ठीक है, प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रिंटर मात्र दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा होता है आपका? इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, जो कि आपको फर्स्ट में आपको कराया हूँ, जो आपकी एग्जाम में पूछा जाता है। तो यही अगर आप इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर अच्छे से पढ़ लेते हैं ना, तो जितने भी मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहा हूँ बिल्कुल एक लाइन में याद हो जाएगा। ठीक है, तो आपका प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा है आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। इसका आंसर बी होगा, है ना। वो कौन सा इंकलेस प्रिंटर के रूप में जाना जाता है? जो आपका इंकलेस प्रिंटर है, अभी आपको बताया थर्मल प्रिंटर। ओ सी आर का मतलब होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ठीक है, सभी के सभी एग्जाम में पूछा गया है। उसी प्रकार देखिए ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया आर आर बी के में, ये इम्पैक्ट प्रिंटर से। ठीक है, तो निम्न में से कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर है? तो एग्जाम में पूछा जाता है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर आपको अभी बताया। डेजी व्हील प्रिंटर क्या होता है? एक इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। जबकि लेजर प्रिंटर क्या होता है? नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, और इसे पेज प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, क्या क्या मैं बता रहा हूँ ना उसको ध्यान से समझना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, फिर से एक बार समझिएगा, एक को क्या बताया मैं आपको, इम्पैक्ट प्रिंटर है पूछा गया तो इसमें डेजी व्हील प्रिंटर क्या है? एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। और देखिए जो लेजर प्रिंटर है आपका पेज प्रिंटर से संबंधित है, इसे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर भी कहा जाता है। इंकजेट प्रिंटर कैसा प्रिंटर होता है? नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। एक लेजर प्रिंटर में क्या गुण है? तो देखिए अभी आपको मैं पूरा डिटेल बताया था, है ना। तो ये आपका देखिए एक लेजर प्रिंटर में क्या होता है, एक अच्छी गुणवत्ता वाली होती है, अभी आपको बताया ना, और कम खर्चीला वाला होता है, है ना। ये सभी आपको बताया हूँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सभी। ठीक है, बार बार एग्जाम में पूछा जाए लेजर प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है, अभी आपको बताया जस्ट व्यापम में पूछा गया, दो हज़ार उन्नीस में भी पूछा गया है। लेजर प्रिंटर एक पेज प्रिंटर होता है, उसको नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर भी कहा जाता है, अभी जस्ट आपको मैं बताया हूँ। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए जो लेजर प्रिंटर होता है एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, उसको पेज प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में यह क्वेश्चन ना कम से कम दस से बारह बार रिपीट हुआ है कोई ना कोई एग्जाम में भी। जैसे देखिए उन जैसे ये दो हज़ार बारह से दो हज़ार बारह से दो हज़ार अभी बाईस तक है ना, जितने भी एग्ज़ाम हुआ है वहाँ से कम से कम तो मैं बोल रहा हूँ दस से बारह बार यह क्वेश्चन पूछ चुका है। इसीलिए मैं यह टॉपिक लेकर आया हूँ आज प्रिंटर। अगर आप लोग प्रिंटर से अगर कवर करना चाहते हैं तो तीन से चार नंबर पाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देख के जरूर जाइएगा। ठीक है, स्याही जेट प्रिंटर या बैंड प्रिंटर को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? लाइन प्रिंटर के रूप में। ठीक है, व्यापम दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। अब बड़े लेजर प्रिंटर होता है, अभी आपको बताया था दो सौ पेज से कितना, तीन तीन हज़ार के आसपास है ना।
उसी पर निम्नलिखित में से किसे छोड़कर बाकी सभी इनपुट डिवाइस है? तो देखिए ये प्रिंटर है ना, प्रिंटर आपका आउटपुट डिवाइस है। आप सभी को पहले ही कराया था इनपुट और आउटपुट डिवाइस, वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाइए हमारे प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा। अन्यथा कल हम एक और वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आउटपुट और इनपुट डिवाइस होता क्या है, बिल्कुल हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ आपको समझाने वाले हैं, ठीक है। तो अगर कल आप प्रिंटर से, आज हम प्रिंटर से क्वेश्चन देख रहे हैं, कल हम इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम में पूछता है, वहाँ से भी दो से तीन नंबर एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो देखिए जो आपका इनपुट डिवाइस है जो किसे छोड़कर बोला गया है तो प्रिंटर। जब ये क्या है आपका जॉयस्टिक, माउस, कीबोर्ड क्या है आपका इनपुट डिवाइस है, ठीक है, इनपुट डिवाइस है। लेजर प्रिंटर किससे संबंधित, देखिए अब आ गया ना भाई, लेजर प्रिंटर आपका पेज प्रिंटर से संबंधित होता है, इसे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर भी कहा जाता है। मैं बार बार इसी को कह रहा हूँ। देखिए कई बार एग्जाम अभी अभी हम पढ़ रहे हैं ना, कितने बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, चार बार, चार बार रिपीट हो चुका क्वेश्चन। इसीलिए कह रहा हूँ वीडियो को लास्ट तक देखे जाइएगा। और पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। और ऐसे ही देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि जो व्यापम और पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं ना, व्यापम और पी एस सी की, उसको यह वीडियो पहुंच पाए। और डेली क्लास कीजिएगा हमारे चैनल पर, ठीक है। देखिए ये सभी अभी लेबर इंस्पेक्टर पी डी ओ दो हज़ार अठारह और पंद्रह में पूछा गया था, आप देखेंगे ये एग्जाम में पूछता, अच्छा से रट लीजिएगा। इंकजेट प्रिंटर मूल रंगों में कार्टिजों की संख्या कितनी होती है? तो कार्टिजों की संख्या आपका तीन होती है। कितनी होती है? तीन होती है, याद कर लीजिएगा। कई एग्जाम में ये चार ऑप्शन लिया गया था, तो हम आपको पूरा कॉन्सेप्ट ही समझा रहे हैं, ठीक है। लेबर इंस्पेक्टर में पूछा गया, गोल्फ बॉल प्रिंटर ये भी एग्जाम में पूछा गया है, डेजी व्हील प्रिंटर होगा, ठीक है। आप देखेंगे निम्न में से कौन सा एक स्कैनर का प्रकार नहीं है, तो डेजी व्हील प्रिंटर, क्योंकि ये तीनों है ना, पर आपका इसके प्रकार नहीं है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया? देखिए बार बार एग्जाम में कई देख पांच बार रिपीट हो चुका। पेज प्रिंटर यानी कि लेजर प्रिंटर, इसको इम्पैक्ट नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहा जाता है। कितना बार? छह बार रिपीट हुआ अभी। देखिए मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, कई बार एग्जाम में रिपीट हो रहा है, ठीक है। इम्पैक्ट प्रिंटर अभी आपको बताया डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या है, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है, जबकि plotter, laser printer, inkjet printer क्या है, सभी प्रिंटर है, लेकिन यहाँ पर इम्पैक्ट प्रिंटर को उदाहरण पूछा गया है ना। हाँ, तो निम्न कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है, तो प्लाटर क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। प्लाटर एक आउटपुट डिवाइस है, जबकि स्कैनर, माउस, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, ये सभी जॉयस्टिक एक पॉइंटिंग डिवाइस है ना, ये सभी आपका स्कैनर इनपुट डिवाइस है। ऐसे एग्जाम में पूछता है, आप लोग धोखा खा जाओगे, ठीक है। इनपुट डिवाइस नहीं है पूछा गया, अब क्या, अरे अब एग्जाम में तो गए हैं, इनपुट डिवाइस तो पढ़ के आए हैं, डायरेक्ट फट से लगा दूंगी स्कैनर, तो ऐसा आपका गलत हो जाएगा। क्या पूछे नहीं है, एग्जाम में कई बार धोखा खाते हैं बच्चे, मैं भी एक बार एग्जाम दिलाया था, उसमें धोखा खा गया था कि नहीं है, और आपका प्लाटर होगा।
निम्नलिखित में कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर टाइप प्रिंटर नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं है ना। तो देखिए अगर ऐसी अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो पर जुड़े रहिएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा सभी आउटपुट डिवाइस का समूह है? आउटपुट डिवाइस पूछा गया है। हम कल आपको कराने वाले हैं ना इनपुट और आउटपुट डिवाइस है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा सभी आउटपुट डिवाइस का एक समूह है। तो आउटपुट डिवाइस कौन कौन सा है? तो इसमें आप प्लाटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ये सभी क्या है आपका आउटपुट डिवाइस है। चलिए चेक करते हैं। स्कैनर ये आपका इनपुट डिवाइस है, प्रिंटर दिया है मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा, प्रिंटर दिया है ऑप्शन नहीं होगा, प्रिंटर दिया ऑप्शन नहीं होगा। Option D plotter, printer, monitor ये आपका आउटपुट डिवाइस है बच्चों। आपका पटवारी दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। चलिए इसका बताइएगा, कभी भी एग्जाम में पढ़ना ना, युवा प्रिंटर जो क्या करता है, स्याही की कण कागज पर, इतना लंबा पढ़ने की जरूरत नहीं है। सबसे अच्छा वर्गीकृत किया गया पर लेजर प्रिंटर, लेजर प्रिंटर एक पेज प्रिंटर है, इसको नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहा। सात बार रिपीट हो चुका है, सात बार पटवारी दो हज़ार सोलह में भी पूछा गया। देखिए इसीलिए मैं इस वीडियो को लेकर आया हूं जो कि दस से बारह बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो रट्टा मार लीजिएगा इस क्वेश्चन को। यह कैरेक्टर प्रिंटर नहीं है, तो कैरेक्टर प्रिंटर कौन सा नहीं है? बैंड प्रिंटर, जबकि गोल्फ, इंक जेट और थर्मल एक कैरेक्टर प्रिंटर है, ठीक है। आप कंप्यूटर नेटवर्क या इनपुट आउटपुट डिवाइस देखिए एक साझा करता है ना प्रिंटर, मैं इसीलिए वीडियो लेकर आया था। कैरेक्टर प्रिंटर जो एक समय में एक ही कैरेक्टर प्रिंट करता है उसको बैंड प्रिंटर कहा जाता है, और एक लाइन पूरी करता है उसको कौन सा कहा जाता है? लाइन प्रिंटर कहते हैं बच्चों, लाइन प्रिंटर, ठीक है। डॉट मैट्रिक प्रिंटर मुद्रित करता है अभी रिबन, आपको बताया था ना रिबन, वही एग्जाम में पूछा गया है रिबन, ठीक है। अब देखिए सभी एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ना, एक प्रिंटर जिसका उपयोग ग्राफिक प्रिंट करने हेतु नहीं किया जाता डेजी व्हील प्रिंटर आएगा, ठीक है। कितने में पूछा गया? व्यापम में पूछा गया, लेबर इंस्पेक्टर, अमीन पटवारी पंद्रह में, सोलह में, है ना। तो चलिए इसको छोड़ दीजिएगा, ये वाला टॉपिक देखिएगा जो आपके फिर से एग्जाम में पूछा गया है। ऐसा प्रिंटर जिसमें अक्षर बनाने के प्रिंटिंग हेड मतलब इम्पैक्ट प्रिंटर, और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, है ना। सभी के सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। इनमें से कौन सा प्रिंटर है जो ग्राफिक्स प्रिंट नहीं करता? तो daisy wheel printer. Page printer क्या है? इम्पैक्ट नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, इसे लेजर प्रिंटर के नाम से जाना जाता है। थर्मल प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर कौन सा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। वह प्रिंटर जिस पर कैरेक्टर की छाप यानी कि अक्षर में के लिए होता है आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। नॉन पेज प्रिंटर देखिए फिर से आपको देखने को मिल रहा है ना पेज प्रिंटर, पटवारी दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। अब सर्वोत्तम ग्राफिक्स क्या है? प्लॉटर द्वारा होता है, व्यापम दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। कंप्यूटर में नेटवर्क वाला जो प्रिंटर है ना प्रिंटर से होता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। उसी प्रकार प्रिंटर की गति होती है प पी पी यानी कि पी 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 एम से नापते हैं ना प्रिंटर की गति को, ठीक है, दो हज़ार आठ में पूछा गया है। चलिए तीस क्वेश्चन आज देख लेते हैं।
निम्न में से कौन सा डिवाइस है जो एक प्रिंटर का प्रकार है? तो थर्मल प्रिंटर। टोटल तीस एम सी क्यू कर चुके हैं। पहले आपको इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की क्लास अभी आपको जस्ट कराया हूं। ऐसे अगर आप डेली क्लास करना चाहते हैं तो चैनल को लाइक, वीडियो को सब्सक्राइब और चैनल को शेयर जरूर कीजिएगा। आज।